नमस्कार दोस्तों, the smart investor channel में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Northern Arc Capital Limited company के आईपीओ के बारे में। कंपनी के मेनली फंडामेंटल डिस्कस करेंगे और इसका करंट ग्रे मार्केट प्रीमियम क्या चल रहा है वो भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो ये आईपीओ 16 से 19 सितंबर के बीच में खुलने जा रहा है और आईपीओ का जो प्राइस बैंड रखा है वो दो सौ उनचास से दो सौ तिरसठ रुपये का रखा गया है और एक लॉट में आपको इसमें सत्तावन शेयर मिलेंगे। जो आईपीओ का टोटल इशू साइज है वो लगभग सात सौ सतहत्तर करोड़ रुपए का है, जिसमें 500 करोड़ रुपए फ्रेश इशू के जरिए और बचे हुए 277 करोड़ रुपए ऑफर फॉर सेल के जरिए प्रमोटर्स ऑफर फॉर सेल के जरिए मार्केट में बेच रहे हैं। में एम्प्लॉय को डिस्काउंट भी दिया गया है, जिसमें उन्हें पर शेयर चौबीस रुपये का डिस्काउंट प्राइस इसमें मिलेगा। वहीं अगर हम इस आईपीओ की टाइमलाइंस की बात करें तो यह आईपीओ के अलॉटमेंट का पता हमें 20 सितंबर को पता चलेगा और जिनको अलॉट नहीं होगा उनका रिफंड 23 सितंबर को वापस आ जाएगा और साथ ही जिनको अलॉट होगा उनके शेयर भी 23 सितंबर के दिन ही उनके डीमैट अकाउंट में क्रेडिट हो जाएंगे और 24 सितंबर के दिन यह आईपीओ मार्केट में लिस्ट हो जाएगा। रिटेल कैटेगरी में आप मिनिमम एक लोट और मैक्सिमम तेरह लोट इसमें अप्लाई कर सकते हैं और रिटेलर्स के लिए इसमें 35% का कोटा इसमें रिजर्व रखा गया है। तो आइए हम एक बार इस कंपनी के बिजनेस डिटेल्स को स्टडी कर लेते हैं। तो इस कंपनी की स्थापना 2009 में हुई थी और कंपनी जो मेनली रिटेलर्स को लोन प्रोवाइड करवाती है, जिसमें मेनली हाउस लोन्स हो गए या बिजनेस लोन हो गए, ये कंपनी मेनली प्रोवाइड करवाती है। तो अगर हम कंपनी की बात करें तो company mainly micro small medium enterprises जो फाइनेंस के लोन हो गए वो प्रोवाइड करवाती है। Company micro finance loan provide करवाती है और कंज्यूमर फाइनेंस जो लोन हो गए वो भी कंपनी प्रोवाइड करवाती है। उसके साथ ही कंपनी जो व्हीकल लोन्स हो गए या हाउस लोन्स हो गए या खेती से रिलेटेड जो भी लोन हो गए वो ये कंपनी प्रोवाइड करवाती है। अगर हम कंपनी में 31 मार्च 2024 के अकॉर्डिंग देखें तो कंपनी में फ़िलहाल टोटल छब्बीस सौ पचानवे परमानेंट एम्प्लॉय अभी काम कर रहे हैं। अगर हम कंपनी के फाइनेंशियल की बात करें तो यहाँ पे जो सभी अमाउंट दी गई है वो करोड़ में दी गई है। अगर हम कंपनी का रिवेन्यू देखें तो 2022 में कंपनी का रिवेन्यू 916 करोड़ रुपए था, जो 2023 में बढ़ के 1311 करोड़ रुपए तक पहुंच गया। 2024 में कंपनी का रिवेन्यू 1906 करोड़ रुपए था। तो कंपनी के रिवेन्यू में अगर हम साल दर साल देखें तो उसमें 45% की जंप नज़र आ रही है। वहीं अगर हम कंपनी का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स देखें तो 2022 में कंपनी ने एक सौ इक्यासी करोड़ रुपए का प्रॉफिट किया था, वहीं 2023 में 242 करोड़ रुपए का और 2024 में कंपनी ने लगभग 317 करोड़ रुपए का प्रॉफिट किया था। तो अगर सालाना इसको कंपेयर करें तो कंपनी के प्रॉफिट में लगभग 31% की जंप नज़र आ रही है। कंपनी के पास ये देखें कंपनी के पास रिजर्व कितने हैं, तो कंपनी के पास टोटल 2123 करोड़ रुपए के कंपनी के पास रिजर्व हैं। और वहीं कंपनी के ऊपर कर्जे की बात करें, क्योंकि एक फाइनेंस कंपनी है तो कंपनी के ऊपर कर्जा भी काफ़ी है।
तो कंपनी के ऊपर मेनली नौ हज़ार सैंतालीस करोड़ रुपए का अभी कंपनी के ऊपर कर्जा है। तो अगर हम कंपनी कुछ की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स की बात करें तो कंपनी की जो फिलहाल टोटल मार्केट कैप है वो लगभग बयालीस सौ बयालीस करोड़ रुपए की है। हम कंपनी का डेप्ट टू इक्विटी रेशियो देखें तो वो 3.9 का है, जो कि काफ़ी हाई है। अगर हम ये मेनली देखें कंपनी जो इस पैसे को रेज कर रही है उसका यूज कहाँ पे करेगी, तो कंपनी की जो फ्यूचर में बिजनेस से रिलेटेड जो भी कैपिटल की रिक्वायरमेंट है कंपनी उसको फुलफिल करने के लिए ही इस पैसे का यूज करेगी। और अगर हम कंपनी के ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करें तो कंपनी का ग्रे मार्केट प्रीमियम अभी फ़िलहाल जीरो पे ट्रेड कर रहा है। कंपनी का अभी फ़िलहाल कोई लाइव ग्रे मार्केट प्रीमियम अभी नहीं चल रहा है। अगर हम कंपनी के ओवरऑल बात करें तो कंपनी का ग्रे मार्केट प्रीमियम भी अभी जीरो पे ही ट्रेड कर रहा है और कंपनी के जो फाइनेंशियल है वो भी ठीक ठाक ही है और कंपनी के ऊपर डेप्ट टू इक्विटी रेशियो काफ़ी हाई है, जो भी एक चिंता का विषय है। मैं अगर अपने नज़रिए की बात करूं तो मैं इस आईपीओ में लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म के लिए दोनों ही नज़रिए से इस आईपीओ में नहीं लगाने वाला। तो आप अपने फंडामेंटल एनालिसिस कीजिए और उससे फिर ये डिसीजन ले सकते हैं कि आपको इस आईपीओ में लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए। अगर आपको डेली बेसिस आईपीओ से रिलेटेड न्यूज़ चाहिए तो आप हमारे चैनल से जुड़े रह सकते हैं। तो तब तक के लिए इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।